नमस्कार, आप देख रहे हैं Desh Rojana और मैं किरण शर्मा। पलवल के अलीगढ़ मार्ग पर स्थित एक निजी स्कूल में kargil vijay diwas पर एक सम्मान समारोह का आज आयोजन किया गया, जिसमें पूर्व सैनिकों और उनकी पत्नियों को शॉल और स्मृति चिन्ह देकर सम्मानित किया गया। देखिए हमारे संवाददाता सौरभ वर्मा की स्पेशल रिपोर्ट। कार्यक्रम के शुभारंभ से पहले 2 मिनट का मौन धारण कर शहीदों को नमन किया गया। इस अवसर पर स्कूल के चेयरमैन सतवीर पटेल ने 26 जुलाई 1999 को हुए कारगिल युद्ध के वीरों की तारीफ की। उन्होंने कहा कि कारगिल युद्ध के दौरान भारत के वीर सैनिकों ने वीरता और गौरव की अद्भुत मिसाल कायम की। सतबीर पटेल ने कहा कि देश की रक्षा करने वाले शहीदों को हमेशा सम्मान देना चाहिए। युवाओं को शहीदों और सेना के जवानों से प्रेरणा लेनी चाहिए। देश को आजाद कराने में अनेक देशभक्तों ने कुर्बानियां दी हैं। सुनिए क्या कहा स्कूल चेयरमैन सतबीर पटेल ने।
कि आज हम उन वीर शहीदों को नमन करने के लिए एकत्रित हुए हैं जिन्होंने अपने जीवन का सर्वोच्च बलिदान देकर के इस देश की रक्षा की, इस देश के 140 करोड़ लोगों को एक अच्छी नींद अगर आती है तो हमारे उन वीर सैनिकों के, जाबाज सैनिकों के कारण आती है जो अपनी जान हथेली पर रख करके 24 घंटे हमारे देश की सीमाओं की रक्षा करते हैं और हमारे देश के अंदर हमारे बीच में रह करके भी हमारे दुश्मनों को पहचानने का काम करते हैं। तो सर्वप्रथम मैं सब सब नमन करता हूं उन वीर शहीदों को जिन्होंने अपने जीवन का सर्वोच्च बलिदान देकर के इस देश की रक्षा की है, और उसके साथ साथ नमन करता हूं उन वीर जवानों को जो आज भी हमारे सीमाओं पर देश की रक्षा कर रहे हैं या देश की रक्षा करते हुए अपनी सेवानिवृत्त होने के बाद समाज में एक अहम भूमिका समाज निर्माण में अदा कर रहे हैं। प्यारे बच्चों, मैं विशेष तौर पर आपसे कहना चाहूंगा, क्योंकि बाकी समझदार लोग हैं, सभी समझते हैं कि देश का सैनिक देश की शान होता है, देश की अमोल धरोहर भी होता है। सैनिक के कारण कोई देश की सीमाएं सुरक्षित रहती हैं। आप जानते हैं चारों तरफ देश के भिन्न भिन्न तरह से षड्यंत्र रचे जाते हैं, आतंकवाद के सहारे हो या किसी अन्य तरीके से, लेकिन हमारे सैनिक भाई, हमारे सेना के वीर जवान, ये शेर हमारे देश की रक्षा करते हैं और हमारे देश को आगे बढ़ने के लिए, हमें कार्य करने के लिए स्वतंत्र छोड़ते हैं। तो ऐसी स्थिति में हम सबको एक प्रेरणा लेनी चाहिए। इन वीरों की शहादत के दिन हमें एक प्रेरणा लेनी चाहिए कि कभी हम ऐसा कोई कार्य नहीं करेंगे जिससे इनकी शहादत को बट्टा लगे या मेरे देश की इज्जत को गिरावट आए। ऐसा हमें निर्णय लेना चाहिए, दृढ़ संकल्प लेना चाहिए, तभी ऐसे आयोजनों का मैं समझता हूं असली अर्थ निकलता है।
इसी तरह की कुछ खास खबरों के लिए देखते रहिए Desh Rojana. नमस्कार।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।